हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम बनाएँगे क्रॉसबॉडी स्लिंगबैग और वो एकदम इजी मेथड से। तो उसके लिए मैंने ये फैब्रिक का टुकड़ा ले लिया है twenty by seventeen point five inch इसका मेज़रमेंट है और अभी 17.5 इंच है, वहीं से हमें इसे पहले फोल्ड कर लेना है इस तरह से। 17.5 इंच से पहले फोल्ड करना है, फिर जो 20 इंच है, ये देखिए ये 20 इंच है, अभी ये 8.5 इंच है, तो 17.5 इंच से पहले फोल्ड करना, फिर 20 इंच से वहीं से फोल्ड करना। और ये देखिए इस तरह से हमें अच्छे से इसे रख लेना है, शेप फिर देंगे हम इसे। तो यहाँ पे ये फोल्ड किया हुआ हिस्सा है और एक साइड खुला हुआ है, तो वहीं से जहाँ से हमने फोल्ड किया है वहीं से 2 इंच पे हमें अंदर की तरफ जाते हुए मार्क करना है। फिर 2 इंच का जो मार्क किया वहीं से हमें दूसरी तरफ जाते हुए 4 इंच पे मार्क कर लेना है और ऊपर की साइड भी हमें 4 इंच का मार्क करके यहाँ पे इस तरह से स्क्वायर रिक्टेंगल बना लेना है। रिक्टेंगल बन जाए बाद में क्रॉस में हमें यहाँ पे 1 इंच का शेप देते हुए राउंड, राउंड शेप दे देना है। ये देखिए राउंड शेप भी हो गया। अभी इधर कर लेंगे हम यही शेप में कट। और अभी ये जो साइड से बचा हुआ पीस है उसे भी हम यूज़ करेंगे, तो उसे बराबर सीधा कट कर लेना है। और पहले ये पीस हम खोल के देख लेंगे। ये देखिए कुछ शेप उसका इस तरह से दिखता है। और इसके नीचे मैंने स्पंज सीट ले ली और अस्तर का पीस ले लिया है और चारों साइड सिलाई करके इसमें जोड़ लेंगे। ये दोनों ये जोड़ के हो जाए, बाद में जो हमने ये पीस कट किया था वो ले लेंगे, उसका दो दो पीस इस तर-, इस तरह से रखेंगे और फिर स्टिच करेंगे। पहले ये दो पीस है उसमें जो लंबा है वहाँ पे हमें स्टिच कर लेना है, लंबाई जो जिस साइड वो हो जाए, बाद में ये पीस को इस तरह से रखेंगे और चारों पीस को जॉइंट कर लेंगे। तो ये देखिए ये दोनों मैंने जॉइंट कर लिए, ये भी हो गया और ये भी मेरा जॉइंट करके हो गया। अब ये देखिए ये यहाँ पे रखेंगे तो इसके नाप का ही टुकड़ा हो जाएगा। तो हम यहाँ पे वो पॉकेट की तरह यूज़ करेंगे। तो पॉकेट बनाने के लिए हमें ऊपर की साइड से अंदर की साइड जाते हुए 2 इंच पे मार्क कर लेना है और फिर यही माप से हमें कट कर लेना है। मैं सीधी लाइन बना लूँगी, फिर यही नाप से मैं इसे कट कर लूँगी और 12 इंच की जिप लूँगी और जिप को यहाँ पे अटैच कर लूँगी। ये कट हो गया। अभी मैंने ले ली 12 इंच की जिप। जिप को उल्टा रख के यहाँ पे स्टिच करेंगे, फिर ये पीस में भी इसे स्टिच कर लेंगे। दोनों पीस में जॉइंट हो गए। अभी यहाँ पे उल्टा करके कर लेंगे टॉप स्टिच। टॉप स्टिच भी हो गई। अभी कर लेंगे रनर एड। रनर एड हो जाए बाद में ये पीस को इस तरह से उल्टा रखेंगे और जो हमने टुकड़े टुकड़े जो जॉइंट किए थे साइड से कट किए हुए उसे यहाँ पे इस तरह से रखना है और यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लेना है।
स्टिच हो गया। अभी इसे इस साइड पलट लेंगे और फिर सीधी साइड करते हुए यहाँ से लेके सिलाई करते जाएँगे तो यहाँ तक हमें इसे सिलाई करके जोड़ लेना है और जो एक्स्ट्रा आएगा उसे कट कर लेना है। तो ये हमारा पॉकेट बन गया और बचा हुआ जो टुकड़ा था उस वो भी यूज़ हो गया। अभी जो साइड का कॉर्नर है उसे इस तरह से फोल्ड करना है और मार्क कर लेना है। दोनों साइड मार्क हो जाए, बाद में हम यहाँ पे मेज़रमेंट लेंगे। तो जो मार्क किया है उससे आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है और फिर इस तरह से माप लेना है और जब भी मार्क आए उससे आधा इंच हमें एक्स्ट्रा ले लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर 15.5 इंच आ रहा था तो मैंने 16 इंच ले लिया है ताकि हमारा जो जॉइंट लगा है वो इसके नाप में ही आ जाए। और फिर 16 इंच का ही मैंने ये फैब्रिक का टुकड़ा ले लिया है, फोर बाय सिक्सटीन इंच का, और इसे बीच में से इस तरह से फोल्ड करूँगी और यहाँ पे जिप को अटैच कर लूँगी। और इसे भी मैंने स्पंज सीट और अस्तर से जोड़ के ले लिया है। ये देखिए, ये मेरी जिप भी अटैच हो गई बीच में और अभी दो रनर मैं इसमें ऐड कर लूँगी। दोनों रनर ऐड हो गए। अभी ये पीस में मैं बेल्ट अटैच करूँगी। तो बेल्ट मैंने ले लिया है, रेडीमेड जो आता है ना वही बेल्ट लिया है। तो 47 उसका मेज़रमेंट है और इसको यहाँ पे रखूँगी और स्टिच कर लूँगी। जिप के ऊपर हमें रखना है सेंटर में और स्टिच कर लेना है। दोनों साइड स्टिच करके हो गए। अभी ये वाला पीस ले लेंगे और इसके ऊपर इसे उल्टा रखेंगे और यहाँ पे दोनों साइड स्टिच करके इसे जोड़ लेंगे। ये देखिए, ये दोनों साइड जोड़ के हो गया। अभी इसे इस तरह से बेल्ट को ऊपर की साइड करना है और फिर इसे दबा देना है। यहाँ पे टॉप स्टिच कर लेनी है। बेल्ट को जिप वाला जो पार्ट है उस तरफ़ ही रखना है और फिर टॉप स्टिच करनी है। मैंने आपको वीडियो में दिखाया, इस तरह से ही आप कीजिएगा। ये देखिए, ये दोनों साइड हमारी टॉप स्टिच हो गई। अभी ये जो कॉर्नर है उसे हम इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पे सिलाई करते जाएँगे और पूरे में स्टिच करते करते दूसरा जो कॉर्नर है वहाँ तक हम आएँगे। तो यहाँ तक हमें सिलाई करके ये पीस को जोड़ लेना है। ये देखिए, ये जोड़ के हो गए। अभी इसी तरह से दूसरे वाले हिस्से को भी हमें जोड़ के ये पूरा पैक कर लेना है। ये देखिए, यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच कर लेना है। स्टिच हो गया। अभी इसे खोल के हम कर लेंगे सीधा। अगर आप इसमें कवर सिलाई करना चाहते हैं तो पाइपिंग लेके आप कवर सिलाई कर सकते हैं। टू इंच की पट्टी लेनी है और फिर यहाँ पे अटैच कर लेनी है, तो फिर आपका कवर हो जाएगा। ये देखिए, मेरा सीलिंग बैग बन के रेडी है। कैसा लग रहा है आपको कमेंट जरूर कीजिएगा। ये देखिए, अंदर की साइड भी बहुत सारा स्पेस है, इसमें आपका छोटा सा छाता रहेगा वो भी आ जाएगा और बाकी पानी की बोतल, कुछ थोड़ा छोटा मोटा सामान है वो भी आ जाएगा। काफ़ी अच्छी साइज में ये हमारा सीलिंग बैग बन के रेडी हुआ है। और एक पॉकेट भी हमने बनाया है तो कुछ चीज़ें हमें सेपरेट रखनी है तो वो भी रख सकते हैं। और फाइनल मेजरमेंट बता दूँ आपको तो ये चौड़ाई में 11.5 इंच है, हाइट इसकी 7 इंच है और नीचे बेस हमारा 3.5 इंच है और साइड चौड़ाई भी 3.5 इंच है। इस तरह से भी 3.5 इंच है और ऊपर की साइड भी हमारा 3.5 इंच ही है। तो काफ़ी अच्छी साइज़, वाइड ओपनिंग और एक पॉकेट के साथ हमारा ये, सॉरी टू पॉकेट के साथ हमारा ये सीलिंग बैग बनके रेडी है। आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।